नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Yodha IAS पर। मेरा नाम है जितेंद्र और मैं लेकर आया हूं आपके लिए एक प्रमुख खबर। यह हमारी न्यूज़ होने जा रही है Supreme Court की एक वर्डिक्ट से रिलेटेड और ये वर्डिक्ट है Adani Group से संबंधित। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको बैकग्राउंड समझना है क्या है ये। तो जनवरी 2023 में यूनाइटेड स्टेट का एक शॉर्ट सेलर है जिसका नाम है Hindenburg Research, इनकी तरफ से एक report निकल कर आती है और उस report में हमें देखने को मिलता है कि Adani Group के ऊपर आरोप लगाए जाते हैं इस Hindenburg Research इंस्टीट्यूट की जो report है इसके अंदर। अब यहाँ पर जब Adani Group के ऊपर आरोप लगते हैं तो फ्रॉड का आरोप लगता है, stock manipulation का आरोप लगता है और कॉरपोरेट धांधली का आरोप इनके ऊपर लगाया जाता है। और साथ ही साथ इस report में जो ये स्कैम है इसे largest con in corporate history कहा जाता है इस report के अंदर। जिसके बाद Adani Group की तरफ से इन आरोपों को बेबुनियाद और मैलिशियस बता दिया जाता है। अब यहाँ पर हमें जब मार्केट की बात करें तो मार्केट में हमें देखने को मिलता है कि मेजर टर्मोइल निकल कर आती है। Adani Group के जो स्टॉक्स होते हैं वो गिरना शुरू हो जाते हैं और करीबन 140 बिलियन डॉलर की गिरावट हमें market value में Adani Group के शेयर्स के अंदर देखने को मिलती है। यहाँ पर आपको एक चीज और देखनी है कि अदानी एंटरप्राइज के द्वारा FPO लॉन्च किया जाने वाला था जिसे कैंसिल कर दिया जाता है। अब March 2023 में Supreme Court इंटरवीन करती है और SEBI को डायरेक्ट करती है कि वो एक इन्वेस्टिगेशन करे जो भी allegations लगाए गए हैं इन चीजों के ऊपर, और दो महीने के अंदर SEBI को Supreme Court में report भेजनी है कि क्या उन्होंने जांच में पाया। साथ ही साथ एक छह मेंबर की expert कमेटी भी बनाई जाती है Supreme Court के द्वारा, जिसे हेड करते हैं Supreme Court के retired judge A.M. Sapre. ये जो कमेटी होती है ये 2023 में अपनी report Supreme Court के अंदर देती है और कहती है कि जो हिंडनबर्ग द्वारा आरोप लगाए गए हैं इनके ऊपर हमारे पास पुख्ता सबूत मौजूद नहीं है और हम कंक्लूजन नहीं दे पाएंगे। ये expert कमेटी का कहना था जो Supreme Court ने बिठाई थी। जिसके बाद ये और क्या कहती है कमेटी की जो SEBI जांच कर रही है तो SEBI को फर्दर इन्वेस्टिगेशन अभी करते रहना चाहिए। इसके बाद नवंबर 2023 में Supreme Court दोबारा इस केस को सुनना शुरू करता है। अब Supreme Court में बहुत सारी पिटिशंस और दायर कर दी जाती हैं इसी केस से रिलेटेड। अब यहाँ पर प्रशांत भूषण उनके द्वारा allegations लगाए जाते हैं कि जो कमेटी बनाई गई थी Supreme Court की, इसके अंदर जो मेंबर्स थे ये बाइस्ड मेंबर थे और एक नई एसआईटी कमेटी बनानी चाहिए। अब Supreme Court इस जजमेंट को रिजर्व कर देती है नवंबर 2023 में और दोनों तरफ से ये आर्गुमेंट सुन चुकी होती है। Supreme Court फाइनली अपनी वर्डिक्ट निकालता है आज। तो Supreme Court की वर्डिक्ट में क्या निकल कर आया है? Supreme Court ने सबसे पहले जो मांग उठाई जा रही थी एसआईटी या सीबीआई से जांच करवाने की इस केस पर उसे रिफ्यूज कर दिया है। साथ ही साथ SEBI को डायरेक्ट किया है Supreme Court ने कि वो दो महीने के अंदर इस जांच को पूरा करे और जो भी मार्केट रेगुलेशंस हैं उन्हें और मजबूत करे। ये Supreme Court की तरफ से फाइनली वर्डिक्ट निकल कर आई है, जिसमें हमें देखने को मिल रहा है कि एसआईटी या सीबीआई की जो घटना की मांग की जा रही थी उसे खारिज कर दिया है और SEBI को ही डायरेक्ट किया गया है कि वो इस जांच को पूरा करे। अब करंट स्टेटस आप समझ सकते हैं, तो SEBI का इन्वेस्टिगेशन अभी ऑनगोइंग है अदानी फर्म के ऊपर और मार्केट फर्दर डेवलपमेंट और SEBI की फाइनल रिपोर्ट आने तक के लिए। ये था Adani case से रिलेटेड बैकग्राउंड। अब आप जानिए कि आज Supreme Court में क्या हुआ और विपक्षी दलों का क्या कहना है इस केस पर।
मेरी पिटीशन में जो मुख्य कंसर्न थे वो एक तो ये था कि Hindenburg report के बाद जो उतार चढ़ाव आया है शेयर मार्केट में, उसको लेकर एक जुडिशियल कमेटी कॉन्स्टिट्यूट की जाए, जो कि स्वीकार की गई और जुडिशियल कमेटी कॉन्स्टिट्यूट की जाकर उसने अपनी दो महीने में रिपोर्ट दी। और साथ ही में भविष्य को लेकर इस तरह की स्थिति से निपटने के लिए हमारा रेगुलेटरी मैकेनिज्म सक्षम है कि नहीं, या और क्या उसमें होना चाहिए जो कि उसको स्ट्रेंथन करे, इसको लेकर भी सुझाव दिए और उन सुझावों पर भी Supreme Court ने पॉजिटिव डायरेक्शन दिए हैं कि इनको कंसिडर किया जाए और जो भी उचित कदम है वह सरकार द्वारा लिए जाएं।
लेकिन सर जो आपकी एसआईटी बनाने की मांग थी उसे मान्य कि अभी फिलहाल
एसआईटी बनाने की मांग हमारी याचिका में नहीं थी, अन्य किसी याचिका में होगी तो उससे हमारा कोई संबंध नहीं है। एसआईटी अपने आप SEBI द्वारा बनाई गई थी और वो उस पर इन्वेस्टिगेशन कर रही है। बिल्कुल, देखिए ये तो सीधा लॉ का प्रिंसिपल है कि थर्ड पार्टीज इन्वेस्टिगेशंस हैं या कोई न्यूज़पेपर रीडिंग है, न्यूज़पेपर्स, अ, पब्लिकेशंस हैं, जब तक कोई एविडेंस, क्रेडिबल एविडेंस ऐसी ना हो तो उन पर रिलाई नहीं किया जा सकता। देखिए SEBI द्वारा ऑलरेडी एसआईटी गठित कर दी गई थी और हाल ही में SEBI की जो स्टेटस रिपोर्ट दी गई उसमें बाईस इन्वेस्टिगेशंस कंप्लीट कर ली गई हैं, टू आर पेंडिंग। तो दो पर भी Supreme Court ने तीन महीने का टाइम दिया है कि इनको कंप्लीट करें। तो SEBI द्वारा ऑलरेडी एसआईटी की गई है और वो अपनी इन्वेस्टिगेशन कर रही है, उसमें हस्तक्षेप का कोई अभी, अ, जो है ग्राउंड नहीं बनता।
देखिए, Supreme Court से देश के लोगों को बहुत उम्मीद है, लेकिन सवाल यह है कि इंक्वायरी अगर SEBI करती है तो उस पर भरोसा नहीं किया जा सकता है। भारत सरकार की किसी भी एजेंसी पर भरोसा करना मुश्किल काम है। Supreme Court के अपने सुपरविजन में अगर कोई इंक्वायरी होती है तो उसी में सच निकल सकता है, वरना सच नहीं निकल पाएगा।
The fundamental fact remains that the Hindenburg report, uh, came into the public domain exactly one year ago. And since one year, the Securities and Exchange Board of India, which has been, which is charged with the remit of, uh, superintending India's capital markets, has been dragging its feet on the <clears throat> On the, on the allegations made in the Hindenburg report. So therefore, if on a matter as sensitive as this, which has agitated not only Parliament, but, uh, people across the length and breadth of the country, if not the world, it takes 1 year, uh, to even complete an investigation, it just goes to show as to how lack- lackadaisical the attitude of the Securities and Exchange Board of India is. The fact remains that the Securities and Exchange Board of India, if it wanted, it could have completed the investigation a long time back. And, uh, we re- repeatedly raised this matter even in the Parliamentary Standing Committee of Finance. Uh, we have, uh, the opposition members requested that SEBI be called to explain its conduct to, uh, to the Parliamentary Standing Committee of Finance. But unfortunately, we've been stonewalled every time. So therefore, under those circumstances, if the Supreme Court has set a 2-month deadline, we do hope SEBI does end up completing its probe. But going by the track record of SEBI, uh, I do not see that really happening. अब की बार इंडिया सरकार, सीधी सीधी बात है कि, आ, इस देश में जिस तरह के मुद्दे हैं, चाहे वो महंगाई हो, चाहे वो बेरोजगारी हो, आ, चाहे, आ, जो लोगों में एक, आ, ससक है कि इस देश में बदलाव होना चाहिए।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।